दर्मियों का मौसम चल रहा है और इस मौसम में लोग ज़्यादा तर ठंडी और पहाड़ी जगों में जाना पसंद करते हैं ऐसे में अगर आप भी पहाड़ों पर कुछ सुकून की पल बिताना चाहते हैं नदी जर्णों में नहाना चाहते हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसी ही जगों के बारे में बताने वाले हैं तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूग चैनल पे और आज हम बात करने वाले हैं जून जुलाई में घूमने लायक 6 जगों के बारे में मेकलोट गंज जब भी हील स्टेशन पर घूमने की बात आती है तो लोगों की जबान पर सबसे पहले मैकलोट गंज हील स्टेशन का नाम आता है हिमाचल परदेश में बसा मैकलोट गंज अपनी खूब सूरती के लिए मशूर है यहां साल भर सैलानियों की बीड जमा रहती है और लोग यहां खूब इंजोई करते हैं आपको बता दे धरम साला से मैकलोट गंज की दूरी लगबग 5 किलोमेटर है यहां रहने के लिए कई अच्छे होटेल्स और भूमने के लिए कई खूब सूरत जगह मौजूद है बेहत फेमस जगह है हर साल यहां आप काफी संख्या में प्रियटकों की भीड देख सकते हैं यहां जब भी आएं तो नाथूला इंडोचाइना बॉर्डर और रूम के एक मॉनिस्ट्री का अधभूत नजारा जरूर देखें इसके अलावा आप यहां लाचूंग और यूम थांग घाटी के सुन्दर द्रिश्य को भी देख सकते हैं साथ ही सिकिम्टी तीस्ता नदी रिवर राफ्टिंग के लिए बेस्ट है शिमला जैसे ही गर्मियों का मौसम आता है तो सबसे ज़्यादा लोग सिमला का ही रुप करते हैं सिमला मौल रोड, क्राइस चर्ज, कुफरी, चैल, नारकंदा, ताता पानी के लिए काफी फेमस है यहां आप लोकल मार्केट में जाकर खरीददारी भी कर सकते हैं इसके अलाबा सिमला में उची पहाडी परस्तित जाकू मंदिर के भी दर्शन कर सकते हैं यहां हनमान जी की 108 फीट उची प्रतिमा स्थापित है मेगाल्य हर साल देश के लोगी नहीं विदेशी भी इस जगह पर गूमने के लिए आते हैं मेगाल्य की बारिश का नजारा अपने आप में बेहद ही खास है एशिया का सबसे साफ सुत्रा गाउं, मोलिनोंग और पृत्वी का सबसे गीला रहने वाला इलाका मोसिन राम्मी मेगाल्य में ही मौजूद है यहां आपको प्रकर्ति के कई अद्बुत नजारे देखने को मिल जाएंगे अल्मोडा अल्मोडा उत्रा खंड का एक जिला है जहां आपको प्रकर्ति का एक अलग ही नजारा देखने को मिलेगा दिली से यहां तक की दूरी 350 किलोमेटर है यहां गर्मियों में गूमने के लिए काफी संख्या में प्रियतक आते हैं आप यहां बेहद कम पैसों में एक अच्छा ट्रिप लैन कर सकते हैं अल्मोडा में जागेश्वर मंदिर, नंता देवी मंदिर, कसार देवी मंदिर और स्वामी विवे का नंद मंदिर देखने लायक दर्शनी स्थल है लैंस डाउन अगर आपको पहाड़े जगों से बेहत प्यार है तो आप सहर के शोर से दूर लैंस डाउन में सुकून के कुछ पल बिता सकते हैं उत्राखंड के लैंस डाउन से अच्छी जगह आपको और कहीने मिलेगी यहां कई पुराने मंदिर, चर्च, प्रकरती के शांदार नजारे देखने को मिलेगी हसीन वादियों वाले इस जगह को देखने के लिए परियेटक यहां खीचे चले आते हैं